आदन्य प्रधानमंत्र जी नमस्कार मेरा नाम मधुमिता सेन गुपता है मेरा बेटा कक्षा नवी का छात्र है महोदै पहले मेरा बेटा पढ़ाई में बहुत अच्छा था टीचर्स अप्रिशेट करते थे लेकिन अभी कुछ समय से ऑनलाइन गेम्स की तरफ उसका की कोशिश की है लेकिन मुझे लगता है मैं असफल हूँ क्रिप्या मेरा मार्क दर्शन कीजिए कि मैं इस स्थिति को कैसे सम्हालू धन्यवाद पारिणी क्रिप्या इस पर अपने विचार प्रकट करें आप यह पाबजी वाला है किया कि या तो फंटलाइन वाला होगा कि यह समस्या भी है समाधान भी है हम यह चाहें कि हमारे बच्चे टक्नोलोजी से दूर चले जाएं फिर तो वह एक प्रकार से अपने सारी जिंदिकी से प्रकार से पीछे की दर्ब जाना शुरूब है और इसलिए उसको यह टेक्नोलोजी के सबन में प्रोच्साहिद करना चुई है लेकिन उस टेक्नोलोजी का क्या उप्योग करता है क्या टेक्नोलोजी कि उसको रोबोट बना रही है क्या या इंसान बना रही है अगर माबाब थोड़ी रूची ले कभी खाना खाते समय चर्चा करें टेक्नोलोजी की कि बताई भई इन दिनों क्या चल रहा है टेक्लोलोजी के ख्षेतर में क्या मैं आया है किस प्रकार के नहीं एपस आये हैं उसमें क्या होता है तो बच्चे को लगेगा मैं जो कर रहा हूं मेरे बाबाब हो सकता है मेरी मदद करेंगे तो पहला काम तो आप किसु को रोग रहे हैं मैं देख रहा हूं यहां करीब जानमंद्री के कारकम में होंगे लेकिन कोशिश करते होंगे दोस्त को बताने के लिए मैं यहां बैठा हूँ इससे क्या होता है दीरे दीरे हम सिकूरते चले जा रहे हैं टेक्नलोजी हमें अगर सिकूर देती है हमें नेरो बना देती है हमारी सोच भी बड़ी नेरो बन जाती है तो शायद हमें जीवन को बहुत बड़ा नुक्शान होगा टेक्नलोजी का उप्योग हमारे एक्सपांसेंट के लिए होना चाहिए मेरे सामर्थ हमें बढ़ोतरी के लिए होना चाहिए और इसके लिए टीचर्स ने भी बार बार इन विश्यों की चर्चा करते रहना चाहिए